श्री गुरु वे नमस्कार मैं सूरेज मिस्रा आप लोगों का एष्टो गुरु एष्टो तक पर आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं यह आज तक का एष्टो तक बिशेश प्रोग्राम आपके पास धर्म तथा जोति से जुरी बिशेश जानकारियों को लेकर आता है आज हम बात करेंगे आपके जन्मकुंडली में ब्रिश्चिक रासी के बारे में कि ब्रिश्चिक रासी वाले जातक क्या करें ब्रिश्चिक रासी वाले जातक कैसे अपने जीवन से इन समस्याओं को दूर कर लें और जॉब बच जाएं क्योंकि आए दिन आपका प्रशन आता है बिर्शिक रासी वाले जातक प्रशन करते हैं कि सर्जॉब नहीं लग रहा है गुरुजी गुरुजी गुरुजॉब का कोई उप्चार बताइए तो आज उन्हों उप्चारों को लेके आया विर्शिक रासी वाले जातकों को सबसे पहले क्या करना है सीवालय प्रतेक दिन जाना है यह रूटिक बना ले जैंके कि आपको सीवालय जाना है जाना है आस पास कहीं संकर्जी का बंतिर हो जाना है और गुच्छ में गुड। गुड। मिष्ड गश्रित कर आप ठड़ाना है और पूरा अच्छे से मालिस करनी है आपके करतल मद्द से मालिस करनी है इसके बाद जलका असनान भगवान संकर को चरहें और रक्त चंदन अर्पित करें भगवान संकर को कि ऐसा आपको करना होगा कि प्रते एक दिन सुबह कर लें तो बख्तु तम होगा कि शाथी सात ब्रिष्चिक राशिबाले जास तक रात्री में सोते बक्त आपको दूध और गुर्ड का सेबन करता है रात्री में सोते बक्त भी कारण कि आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा तभी आप अपने प्रतिक्दंडी को पीछे छोड़ सकते हैं क्योंकि आपके सरीर क जो उपस्थित इनर्जी है उसको पॉजिटीव कर देता है और उसके पॉजिटीव होने से आप इस प्रकृति में अपने होने के इस्थिती को अस्थापित कर सकते हैं फिर जो आप सोचते हैं उस मनुनकुल जगों पर आप पहुंच जाते हैं तो आप बिश्चिक रासी वा आपको मतलब यह आप करें तो आपको दिखेगा कि नहीं आपको फायदा हुआ है आपको जॉब मिला और लगेगा कि नहीं हां कुछ पॉजिटीव हुआ मेरे लाइफ में तो बड़ा सरल है इसमें कि रात्री सुम्हें सोते बक्त दूद और गुड के साथ ले ग्रह करना और भगवान संकर को अर्पित करना है क्या तो दूद और गुर मिला करें रात्री में सोते वक्त दूद थोड़ा गुनगुना होना चाहिए दिन भगवान संकर को चरहने के लिए गुनगुना दूद क्या आवश सकते है नॉर्मल दूद हो उसमें गुर मिलाकर उनको अर और उनको अच्छे से मालिस की जाए और उसके बाद आपको क्या करना है तो सिबालय में बैट कर क्योंकि इसके राशी से ब्रिश्चिक राशी के मंगल हैं तो मंगल का ध्यान करना है और उनके मंत्र का जाप करना है प्रतीक दिन 108 बार सिबालय में बैट कर रुद्राक्ष के माले पर या रक्त चन्दन का माला आता है उसके आप इसको करें आपको ये लाब दिखेगा आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद साधुबाद नमः पारवती पते नमस्कार